हेलो दोस्तों, welcome to my YouTube channel. मैं आप लोगों के लिए फिर से एक और नई वीडियो लेकर के आई हूँ laddu gopal जी की ड्रेस। सबसे पहले मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि वीडियो हमेशा मेरी हिंदी में होती है, लेकिन सबटाइटल इंग्लिश में होता है। तो आप लोग, आप अगर आप लोगों को हिंदी समझ में नहीं आती है तो आप सबटाइटल पढ़ के भी ये वाली ड्रेस और भी मेरे चैनल से जो भी वीडियो आप लोग बनाना चाहते हो वो आप लोग बना सकते हो। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। देखिए आज मैं आपको एक नंबर kanhaji ki dress बताने जा रही हूँ, जो कि मैं बताऊंगी वाइट और वाइट और ऑरेंज कलर से। आपके पास जो भी ऊन हो आप उससे बना सकते हो। मेरे पास ये दोनों ऊन थे, तो आप लोगों के पास जो भी जिस भी कलर का ऊन हो आप उससे ये प्यारी सी laddu gopal जी के लिए ड्रेस बना सकते हैं। और देखिए मैंने ये ले रखा है ग्यारह नंबर का क्रोशिया ले रखा है और ये मैंने कैंची ले ले रखी है। तो चलिए जल्दी से वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो देखिए मैंने चोली तो बना रखी है, ये देखिए चार रो में मैंने ये चोली बना करके कंप्लीट की है। तो आप लोग चोली, मैं उसका लिंक डिस्क्रिप्शन में डाल दूंगी, आप लोग वहाँ से एक नंबर laddu gopal जी के लिए चोली वहाँ से बना सकते हो। तो इसके आगे मैं आप लोगों को बताती हूँ। तो चलिए वीडियो को जल्दी से बनाना शुरू करते हैं। दोस्तों मैं आप लोगों को बताना चाहती हूँ कि आप लोग वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिएगा। अगर आप चैनल पर नए हो तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, लाइक कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, जिससे मेरी जो भी वीडियो आए तो सभी तक पहुंच सके। तो चलिए सबसे पहले हम ये हमने पूरी ड्रेस वाइट कलर से ही बनानी है। तो देखिए मैंने वाइट कलर से यहाँ तक मैंने चोली तो मैंने बना दी है। तो आगे देखिए इस तरीके से करना है हमने। यहाँ पर देखिए हम स्लिप स्टिच कर लेंगे, जोड़ लेते हैं यहाँ पर फंदे में, यहाँ पर तीसरी वाली चैन में हम देखिए ये देखिए इस तरीके से आ जाएगा। अब देखिए हमने यहाँ से स्टार्ट करनी है, देखिए यहाँ से ऐसे स्टार्ट करनी है, जोड़ लिया हमने। इसके बाद आगे देखिए, देखिए दोस्तों हम सबसे पहले तीन चैन ले लेते हैं, एक दो और तीन। तीन चैन लेने के बाद हमने यहाँ पर देखिए सभी चैन में दो दो डबल क्रोशे करने हैं, फंदे हमने बढ़ाने हैं। तो हम देखिए अगली वाली चैन में एक डबल क्रोशे, इसी फंदे में एक और डबल क्रोशे करेंगे दो। ये देखिए दोस्तों हमने एक ही फंदे में दो डबल क्रोशे कर लिए। हम फिर से अगली वाली चैन में भी दो डबल क्रोशे करेंगे, इंक्रीज कर रहे हैं यहाँ पर फंदा एक, इसी फंदे में एक और डबल क्रोशे दो। तो सेम यही हमने पूरी रो में करना है यहाँ से यहाँ तक और फिर जोड़ लेना है स्लिप स्टिच। तो सभी फंदों में हम दो दो डबल क्रोशे कर लेते हैं। तो ये देखिए दोस्तों सभी फंदों में दो दो डबल क्रोशे कर लिए हैं। इसके बाद हमने यहाँ पे जोड़ लेना है, स्लिप स्टिच कर लेना है। ये देखिए अब फिर से हमने लेनी है तीन चैन, एक दो तीन। तीन चैन लेने के बाद हमने देखिए पहले फंदे में एक डबल क्रोसे करना है। तो हमारे ये तीन चैन को मिला के दो डबल क्रोसे हो गए। फिर हमने एक चैन लेनी है, फिर से हमने अगली वाली चैन में एक डबल क्रोसे करना है, फिर से एक चैन लेनी है, फिर अगले वाले फंदे में एक डबल क्रोसे करना है। ये देखिए, फिर से एक चैन लेंगे, फिर से अगले वाले में एक डबल क्रोसे करेंगे। इसी तरीके से हमने पूरी रो कंप्लीट करनी है, पूरी रो कंप्लीट कर लेते हैं। ये देखिए दोस्तों, मैंने यहाँ तक कर लिया है। अब इसके बाद हमने एक चैन लेनी है और फिर से हमने फंदे में जोड़ लेना है, स्लिप स्टिच कर लेनी है। इसके बाद हमने देखिए एक, दो, तीन तीन चैन लेनी है। तीन चैन लेने के बाद फिर से हमने इसी वाले अगले वाले फंदे में हमने एक डबल क्रोसे करना है। तो यहाँ पर हमारे दो डबल क्रोसे हो गए। फिर हमने एक चैन लेनी है और फिर से हमने अगले वाले फंदे में डबल क्रोसे कर, सॉरी, डबल क्रोसे करना है एक, फिर अगले वाले फंदे में ये एक और डबल क्रोसे कर लेना है ऐसे। ये देखिए इस तरीके से आएगा। फिर हमने लेनी है एक चैन और फिर से हमने देखिए अगले वाले चैन में एक डबल क्रोसे, उसके बाद भी अगले वाली चैन में यहाँ पर एक और डबल क्रोसे करना है और फिर से हमने एक चैन लेनी है। इसी तरीके से दो डबल क्रोसे एक चैन, दो डबल क्रोसे एक चैन हमने पूरी रो में करना है। ये देखिए दोस्तों, मैंने ये वाली रो भी कंप्लीट कर दी है। देखिए इस तरीके की लग रही है। अब देखिए हमने फिर से यहाँ एक चैन लेके स्लिप स्टिच कर ले रहे हैं फंदे में और फिर से हमने तीन चैन लेनी है, एक, दो, तीन। तीन चैन लेने के बाद फिर से देखिए हमने देखिए इसके अंदर हमने देखिए यहाँ पे तीन चैन ले ली और फिर से हम यहाँ पर डबल क्रोसे कर लेते हैं एक। तो ये देखिए इस तरीके से दो डबल क्रोसे हो गए हैं यहाँ पर। फिर देखिए हमने एक चैन लेनी है और फिर से देखिए इसके अंदर करना है हमने ये जो हमारे यहाँ पर हमने एक एक चैन ली थी उसके अंदर दो डबल क्रोसे करेंगे, एक, दो, और फिर से हम ले लेंगे एक चैन और फिर से हमने देखिए जो दो डबल क्रोसे किए थे वहाँ पर ही दो डबल क्रोसे करने हैं। जहाँ पर हमने एक चैन ली थी वहाँ पर इसके अंदर बनाना है। फिर से हम एक चैन लेते हैं और फिर से हमने इसके अंदर कर लेना है। देखिए दो डबल क्रोसे छोड़ के हमने इसके अंदर दो डबल क्रोसे करना है। तो इसी तरीके से एक चैन लेनी है, दो डबल क्रोसे पूरी रो में इसी तरीके से सेम करते हुए जाना है। देखिए कुछ इस तरीके से आएगा ये।
देखिए दोस्तों, मैंने पूरी रो कंप्लीट कर ली है और यहाँ पे मैंने स्लिप स्टिच भी कर ली है। तो ये देखिए, अब हमने ऑरेंज कलर से बनाना है तो मैं आपको ऑरेंज कलर से बताती हूँ। ये देखिए दोस्तों, अब हम बनाएँगे ऑरेंज कलर से। तो ये देखिए, हम यहाँ पर लगा लेंगे ऑरेंज वाला कलर। यहाँ पे हमने ऑरेंज कलर से हम फ्लावर बनाना आपको सिखाएँगे। तो देखिए, हमारा जो ये दो हमने डबल क्रोशे किया है, इसमें इस तरीके से हम लेते हैं ऑरेंज वाला कलर, इस तरीके से लगाएँगे यहाँ पर। ये देखिए, फिर हमने लेनी है तीन चैन, थ्री चैन, एक दो तीन। तीन चैन लेने के बाद हमने करने हैं दो डबल क्रोशे करने हैं। देखिए ऐसे ही हमने दो डबल क्रोशे करने हैं, एक दो, दो डबल क्रोशे करने के बाद हमने तीन चैन लेनी है, एक दो तीन, और फिर से इसी के अंदर हमने जोड़ लेना है, स्लिप स्टिच कर लेनी है। फिर से हमने तीन चैन लेनी है, एक दो तीन, और फिर से हमने दो डबल क्रोशे इसी में करने हैं, ऐसे ही एक और ये दो डबल क्रोशे। फिर से हमने तीन चैन लेनी है, एक दो तीन, और फिर से ऐसे ही हमने जोड़ लेना है, इसी में स्लिप स्टिच करना है। देखिए हमने दो पत्ती इस तरीके से बना ली है। अब देखिए हमने ऐसे ही सेम यहाँ इधर साइड वाले डबल क्रोशे में भी करना है। तो हम ऐसे सेम यहाँ पर स्लिप स्टिच करेंगे पहले, फिर तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, और फिर से हमने यहाँ पर सेम जैसे ये दो पत्ती बनाई वैसे ही बनाना है, एक डबल क्रोशे, दो डबल क्रोशे, फिर हम तीन चैन लेंगे, एक दो तीन, और फिर से इसी में हम स्लिप स्टिच कर लेंगे। सेम वैसे ही एक और पत्ती बनाएंगे, तीन चैन ले लेंगे, एक दो तीन, और फिर से ऐसे ही इसी में दो डबल क्रोशे करेंगे, एक डबल क्रोशे, और ये हो गया दो डबल क्रोशे। फिर हम लेंगे तीन चैन, एक दो तीन, और ये देखिए इसी में हम स्लिप स्टिच कर लेंगे। तो हमारा ये दूसरी पत्ती भी कंप्लीट होगी। ये देखिए इस तरीके से हमारा यहाँ पर फ्लावर बन जाता है। ये देखिए ऐसे हमारा एक फ्लावर जैसा बन गया है यहाँ पर, ये देखिए। अब देखिए हमने देखिए यहाँ पर से हम जाएंगे सीधे यहाँ। तो हम सबसे पहले तो हम इसमें ये देखिए ये वाले डबल क्रोशे में जोड़ लेते हैं हम ऐसे। देखिए नज़दीक में था तो हमने सीधे जोड़ लिया है। अब हमने लेनी है चैन, एक दो तीन चार, चार चैन ले ली। चार चैन लेने के बाद फिर से हमने ये वाले डबल क्रोशे में जोड़ लेना है, ऐसे स्लिप स्टिच करनी है। ये देखिए ऐसे हमारी एक बनी। फिर से हमने एक चैन ली और फिर से हमने ये वाले फंदे में भी स्लिप स्टिच कर लेना है, जोड़ लेना है ऐसे। ये देखिए, देखिए ऐसे आ जाएगा यहाँ पर। फिर से हमने देखिए अब हमने दूसरी पत्ती, हमने सेम ऐसी ही पत्ती हम ये वाले में बनाएंगे। अब देखिए हमने लेनी है एक दो तीन चैन ले लेते हैं। इसे हमने तीन चैन लिया और इसको देखिए घुमा लिया ऐसे और इसको ऐसे निकाल लिया, ये देखिए। फिर हम लेंगे तीन चैन, एक, दो, तीन और फिर से जैसे हमने दो पत्ती इसमें बनाई थी और दो इधर सेम वैसे ही बना लेते हैं जैसे हमने उसको बनाया। एक डबल क्रोशे, दो। ये देखिए दोस्तों मैंने इस तरीके से ये देखिए ये वाली एक दो दो पत्तियाँ सेम बना ली है, बहुत सुंदर लग रही है। ऐसे ही हमने चारों तरफ बना लेनी है यहाँ से यहाँ तक सेम। ये देखिए दोस्तों मैंने चारों तरफ से ये देखिए सुंदर से फ्लावर बना लिए हैं। अब ये देखिए बहुत ही सुंदर ये ड्रेस लग रही है। अब मैं ये सोच रही हूँ कि यहाँ पर भी क्यों ना मैं एक फ्लावर बना दूँ, तो सेम ऐसा ही फ्लावर हम यहाँ पर भी बना लेते हैं। देखिए बीच में बनाना है, तीन तीन यहाँ छोड़ेंगे और बीच वाले में हम यहाँ पर बना लेते हैं। सेम वैसा ही फ्लावर आगे साइड में बना लेंगे। ये देखिए इसके बाद हम ले लेते हैं सेम वैसे ही तीन चैन, एक दो तीन, फिर हमने दो डबल क्रोशे करने हैं, एक दो, फिर एक दो तीन चैन लेनी है, फिर से यहाँ पे जोड़ लेना है, स्लिप स्टिच कर लेना है। सेम ऐसा ही एक और फ्लावर बनाएंगे, तीन चैन लेंगे।
ये देखिए दोस्तों, बीच में फ्लावर भी लग गया है और सारे तागे मैंने छिपा लिए हैं। बहुत ही सुंदर ये ड्रेस लग रही है आप लोग। ये देखिए, बहुत ही सुंदर लग रही है। आप लोगों को ये ड्रेस कैसी लगी कमेंट करके ज़रूर बताइएगा। और ये ड्रेस आपको अगर पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और अपने दोस्तों के साथ ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिएगा। मैं मिलती हूँ आपको अगली वीडियो के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।